Hello दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ भिंडी मसाला सब्जी की रेसिपी, जो आज आपको बहुत ही पसंद आने वाली है। ये सब्जी बहुत ही खाने में टेस्टी लगती है, बहुत ही डिलीशियस। बिना देरी करते हुए आइए बनाना शुरू करते हैं। bhindi masala बनाने के लिए यहाँ पे मैंने गैस पे एक कढ़ाई रख दी है। अब हम इसमें 2 से 3 टेबल स्पून सरसों का तेल डाल देते हैं। आप जो भी कुकिंग Oil यूज करते हो आप वो डाल सकते हैं। इसे गर्म होने देते हैं। तेल गर्म हो चुकी है। अब यहाँ पे हमने 200 ग्राम bhindi ले लिया है। इसे अब हम तेल में डाल के इसे फ्राई कर लेंगे। bhindi को मैंने अच्छे से धो करके इसे सुखा करके अच्छे से पोंछ करके ले लिया है। इसे अब हम तेल में फ्राई कर लेंगे। आप जब भी masala bhindi बनाएं इसे अच्छे से धो करके थोड़ा पोंछ करके उसके बाद ही सब्जी बनाएं। ये देखिए bhindi हमारी फ्राई हो चुकी है। अब हम इसे प्लेट में निकाल लेते हैं। सारे bhindi को इसी तरीके से हम निकाल लेंगे। ये देखिए bhindi को हमने फ्राई करके निकाल लिया है। बची हुई तेल में हम फिर से 2 टेबलस्पून तेल डाल देते हैं और इसे गर्म होने देते हैं। तेल गर्म हो चुकी है। अब हम इसमें 1 टेबलस्पून जीरा डालेंगे, 1 टेबलस्पून मेथी के दाने। उसके बाद हम इसमें चुटकी भर हींग डाल देंगे। अब यहाँ पे हमने एक मीडियम साइज का प्याज ले लिया है, जिसको मैंने बिल्कुल ही बारीक काट के ले लिया। इसे अब हम तेल में डाल देते हैं और इसे गोल्डन ब्राउन होने तक हम इसे भून लेंगे। चलाते हुए आप इसे भून लें। प्याज हमारी भुन चुकी है। अब यहाँ पे हम 2 हरी मिर्च ऐड कर देंगे। इसे भी हम मिक्स कर देंगे। उसके बाद हम इसमें 1 टेबलस्पून besan ऐड करेंगे। इसे हम साथ में तेल के साथ भून लेंगे। besan हमारी भुन चुकी है। besan से अच्छी खुशबू आ रही है। अब हम इस टाइम पे मसाले ऐड करेंगे। 1 टेबलस्पून Kashmiri Lal mirch, half tablespoon red chilli powder, 1 tablespoon हल्दी पाउडर, 1 टेबलस्पून धनिया पाउडर, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। अब हम सारे मसाले को इस तरीके से मिक्स करते हुए हम भून लेंगे। थोड़ा हम इसमें पानी ऐड करेंगे।
थोड़ा इसमें पानी ऐड कर देते हैं ताकि मसाले जले ना। यहीं पे हम साथ में टमाटर भी ऐड कर देंगे। ये मैंने एक टमाटर ले लिया है, इसे भी मैंने बिल्कुल ही बारीक काट के ले लिया है। इसे भी हम तेल में डाल देते हैं। टमाटर को मसालों के साथ मिक्स करते हुए अब हम इसे 3 से 4 मिनट हम इसे कवर कर देंगे। हमें तब तक इसे भुनना है जब तक कि मसालों से तेल बाहर ना आ जाए, टमाटर अच्छे से घुल ना जाए। 2 से 3 मिनट हो चुके हैं। ये देखिए मसाले भी हमारे अच्छे से भुन चुके हैं, टमाटर भी हमारी घुल चुकी है। इसे अब हम एक बार इस तरीके से चलाते हुए भून लेंगे। मसाला हमारी अच्छे से भुन चुकी है। अब हम इस टाइम पे 2 टेबलस्पून दही ऐड करेंगे। आप दही जब भी ऐड करें गैस के फ्लेम को बिल्कुल ही लो कर दे। इसे डाल करके मिक्स कर ले। मसालों के साथ दही को अच्छे से आप मिक्स कर ले। अब हम इसे 2 मिनट के लिए फिर से कवर कर देंगे। 2 मिनट हो चुके हैं। ये देखिए मसाले से तेल बाहर आ चुकी है। जब हमने इसमें दही ऐड किया था तो तभी का कलर आप देख सकते हैं और अब का कलर आप देखिए कितना अच्छा आया है। अब हम इसमें फ्राई किए हुए bhindi ऐड करेंगे। इसे डाल करके मिक्स कर ले। मसालों के साथ अच्छे से आप इसे मिक्स कर ले। इस तरीके से मसालों के साथ bhindi को भूनते हुए हमें 2 से 3 मिनट हो चुके हैं। अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे। ग्रेवी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा रख सकते हैं, लेकिन bhindi में पानी बिल्कुल ही थोड़ा ही डालें, उससे सब्जी का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। ज़्यादा पानी ऐड ना करें। इसे डाल करके मिक्स कर ले। हमने इसे मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें ½ टेबल स्पून Garam masala ऐड कर देंगे। इसे भी हम साथ में मिक्स कर देंगे। उसके बाद हम इसे 1 से 2 मिनट बस कवर कर देंगे ताकि इसमें अच्छे से उबाल आ पाए। bhindi तो बहुत ही जल्दी पक जाती है। ये देखिए, अब हम इसे कवर कर देते हैं और इसमें उबाल आने देते हैं।
1 से 2 मिनट हो चुके हैं। अब हम सब्जी को देख लेते हैं। ये देखिए सब्जी हमारी बन के तैयार है। देखने में कितनी डिलीशियस लग रही है ना, ये देखिए। अब हम गैस के फ्लेम को ऑफ कर देते हैं। उसके बाद हम इसके ऊपर थोड़ा सा हरा धनिया डाल देते हैं। बस ये हमारी सब्जी बनके बिल्कुल तैयार है। अब चलते हैं सर्व करने की प्रोसेस पे। ये लीजिए, bhindi masala हमारी बनके बिल्कुल रेडी है। बहुत ही डिलीशियस ये सब्जी बनके तैयार होती है। मेरे इस तरीके से आप bhindi masala बनाएं, बहुत ही टेस्टी बनेगी, बहुत ही डिलीशियस। आप इसे रोटी चावल किसी के भी साथ एंजॉय कर सकते हैं। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है, बहुत ही अमेजिंग। वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक करें, फैमिली फ्रेंड में शेयर करें। चैनल पे नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। Thank you.